The portrait of a lady Khushwant Singh. मेरी दादी माँ बाकी सबकी दादियों की तरह ही काफ़ी बूढ़ी थी। जब से मैंने होश संभाला तब से मैंने अपनी दादी को बूढ़ा ही देखा। बीस सालों से ही उनके चेहरे पर वही बुढ़ापा और झुर्रियाँ थी। लोग कहते हैं कि अपनी जवानी के दिनों में वो बहुत खूबसूरत हुआ करती थी, पर मेरे लिए ये यकीन करना बहुत ही मुश्किल है। मेरे दादाजी की तस्वीर हमारे ड्राइंग रूम में लगी है। वो एक बड़ी पगड़ी पहनते थे और उनकी लंबी सफ़ेद दाढ़ी थी। उन्हें देख के ऐसा नहीं लगता था कि उनकी बीवी और बच्चे भी होंगे, क्योंकि वो बहुत ही बूढ़े थे। हाँ, पर ऐसा ज़रूर लगता था कि उनके ढेर सारे ग्रैंड चिल्ड्रंस होंगे। मेरी दादी माँ अपने बचपन के किस्से मुझे सुनाती थी कि वो कौन-कौन से खेल खेलती थी। उनके किस्से तो मुझे बड़े ही बेतुके और अजीब लगते थे और मैं इन किस्सों को किसी प्रॉफिट्स की कहानियों की तरह ही मानता था। वो गोरे रंग की थी और उनके सफ़ेद बाल थे। वो हाइट में थोड़ी छोटी थी और वो थोड़ी सी मोटी भी थी। वो झुककर चलती थी और हमेशा ही वो सफ़ेद कपड़े पहनती थी। उनके हाथ में एक माला भी होती थी जिससे वो हमेशा जपती रहती थी। उनका पूरा चेहरा झुर्रियों से भरा था। वो बहुत बूढ़ी थी, इतनी बूढ़ी कि अब वो और ज़्यादा बूढ़ी नहीं हो सकती थी। वो अपने बुढ़ापे के चरम पर थी। वो बहुत खूबसूरत थी, पहाड़ों की सर्दी के मौसम जैसी, एकदम शांत, खूबसूरत और पवित्र। मेरी दादी और मैं बहुत अच्छे दोस्त थे। मेरे पेरेंट्स ने मुझे गांव मेरी दादी के साथ छोड़ दिया जब वो शहर चले गए थे। दादी मुझे रोज़ सुबह सुबह उठाती थी और स्कूल के लिए भी वो मुझे तैयार करती थी। और जब वो मुझे स्कूल के लिए तैयार करती थी तो वो मुझे एक प्रेयर भी गाकर सुनाती थी, जिससे कि मैं उस प्रेयर को सुनूं और याद कर सकूं। पर मैं तो उस प्रेयर को इसलिए सुनता था कि उनकी आवाज़ बहुत प्यारी थी। मैंने कभी उस प्रेयर को याद करने की कोशिश नहीं की। फिर वो मुझे नाश्ता भी करवाती थी। नाश्ते में मुझे वो एक रोटी पर मक्खन और इस पर चीनी छिड़क कर देती थी। फिर मैं स्कूल जाता और दादी माँ भी मेरे साथ स्कूल आती, क्योंकि स्कूल के बगल में ही मंदिर था। वो गांव के प्यारे डॉगीज के लिए बासी रोटी भी लाती थी। स्कूल में टीचर मुझे अल्फ़ाबेट और प्रेयर सिखाती और मेरी दादी माँ बगल के मंदिर में बैठकर स्क्रिप्चर्स और ग्रंथ पढ़ती। जब मेरी छुट्टी होती तो हम दोनों साथ में घर आते और फिर गांव के प्यारे प्यारे डॉगीज हमारा पीछा करते और रोटी के लिए। वो बहुत ही प्यारे और अच्छे दिन थे। जब मेरे माँ बाप शहर में पूरी तरह से सेटल हो गए तो उन्होंने हम दोनों को शहर बुलवा लिया। ये मेरी और दादी की दोस्ती का टर्निंग पॉइंट था।
हालांकि हम अभी भी सेम रूम शेयर करते थे, लेकिन अब दादी मुझे स्कूल छोड़ने नहीं आती थी क्योंकि
अब मैं एक इंग्लिश स्कूल में जाता था।
और वो भी मोटर बस में। अब सड़क पर डॉगीज नहीं होते थे, इसलिए हमारी दादी हमारे घर के आंगन में ही प्यारी प्यारी स्पैरोज को दाना डाला करती थी और ये उनकी हर दिन की आदत बन चुकी थी। अब जैसे जैसे साल गुजरते गए, हम एक दूसरे से कम मिलने लगे और हमारी कम बातें होने लगी। कुछ टाइम तक वो मुझे स्कूल जाने के लिए उठाती थी और वो मुझे तैयार भी करती थी, और जब मैं स्कूल से आता तो वो मुझसे पूछती कि टीचर ने स्कूल में क्या पढ़ाया, और जब मैं उन्हें बताता कि स्कूल में मुझे इंग्लिश और साइंस पढ़ाया गया और साइंस में मैंने आज लॉ ऑफ ग्रेविटी और आर्किमिडीज प्रिंसिपल पढ़ा, तो ये सुनकर वो काफ़ी उदास हो जाती थी क्योंकि वो अब मेरी पढ़ाई में मदद नहीं कर पाती थी। और ये जानकर वो बहुत ही ज़्यादा गुस्सा और दुखी भी हो जाती थी कि मेरे नए स्कूल में हमें भगवान और स्क्रिप्चर्स के बारे में नहीं पढ़ाया जाता। एक दिन जब मैंने उन्हें ये बताया कि हमारे स्कूल में हमें म्यूज़िक भी सिखाई जाती है, तो वो बहुत ही ज़्यादा गुस्सा हो गई। उनके हिसाब से म्यूज़िक बहुत वल्गर होता है, म्यूज़िक सिर्फ ख़राब और भिखारियों के लिए होता है, इज्जतदार लोगों के लिए नहीं। और उसके बाद से शायद ही उन्होंने मुझसे बात की। ऐसे ही टाइम गुजरता गया। अब मैं यूनिवर्सिटी जाने लगा। मुझे अपना अलग कमरा दे दिया गया और मेरी और दादी के बीच जो हल्की फुल्की सी दोस्ती थी वो भी अब खत्म हो गई। दादी अब अकेले एकांत में रहने लगी। वो सुबह से शाम तक चरखा चलाती रहती। अब वो किसी से बात भी नहीं करती थी। अकेले चरखे के पास बैठी वो माला जपती रहती और प्रार्थना करती रहती। बस शाम को ही वो थोड़ा सा आराम करती, जिसमें वो हमारे घर के आंगन में प्यारी प्यारी चिड़ियों को दाना खिलाती। कई सौ चिड़िया हमारे आंगन में जमा हो जाती थी और उनकी चहचहाहट पूरे घर में फैल जाती थी। कुछ चिड़िया उनके सर पर, कुछ उनके पैरों पर और कुछ उनके कंधों पर बैठ जाती। वो उन्हें हटाती नहीं थी, बल्कि वो मुस्कुराती रहती। यही उनकी दिन भर का सबसे खुशनुमा और अच्छा टाइम होता। फिर जब मैंने अपनी आगे की पढ़ाई के लिए अब्रॉड जाने का फैसला किया तो मुझे यकीन था कि ये जानकर दादी बहुत गुस्सा होंगी, क्योंकि मैं पूरे पाँच सालों के लिए जा रहा था। लेकिन वो दुखी नहीं हुई, बल्कि वो मुझे छोड़ने रेलवे स्टेशन आई। हालांकि उन्होंने मुझसे कोई बात नहीं की और ना ही कोई इमोशंस दिखाए। वो मन ही मन धीरे धीरे प्रार्थना कर रही थी। उनका सारा ध्यान प्रार्थना में था। फिर उन्होंने मुझे धीरे से माथे पर चूमा। मैं चला गया, पर दादी का वो प्यार मेरे साथ था। ऐसे ही पाँच साल बीत गए। मैं वापस घर लौट आया। इस बार भी मुझे लेने दादी रेलवे स्टेशन पर आई। दादी बिल्कुल पहले ही जैसी लग रही थी। ऐसा लग रहा था जैसे उनकी उम्र एक दिन भी नहीं बढ़ी। उन्होंने मुझसे कोई बात नहीं की, लेकिन उन्होंने मुझे सीधा गले लगा लिया। घर आने पर वो इतनी ज़्यादा खुश थी कि शाम को उन्होंने अपनी पूजा भी नहीं की। वो हर दिन पूजा करती हैं और अपनी पूजा एक भी दिन नहीं छोड़ती।
पूजा करने की बजाय उन्होंने पास पड़ोस की औरतों को इकट्ठा किया और ढोलक बजाई और गाने गाए और गाने भी ऐसे गाए जो गाए जाते हैं जब योद्धा घर वापस आते हैं। हमने उन्हें बहुत मना किया पर वो नहीं मानी। ऐसा पहली बार था जब उन्होंने पूजा नहीं की थी। अगली सुबह वो बीमार पड़ गई। उन्हें हल्का सा बुखार था और डॉक्टर ने कहा था कि वो जल्दी ठीक हो जाएंगी, लेकिन दादी का तो कुछ और ही मानना था। उन्होंने हमसे कहा कि उनका आखिरी समय आ गया है। उन्होंने कहा कि कल शाम उन्होंने पूजा नहीं की और अब वो और टाइम हमसे बातों में बर्बाद नहीं करना चाहती। अब उन्हें प्रार्थना करने दिया जाए। हम सबने उन्हें बहुत मना किया कि आप आराम करो, लेकिन वो नहीं मानी। बेड पर लेटे लेटे वो प्रार्थना करती रही और पता ही नहीं कब वो भगवान को प्यारी हो गई। कुछ घंटे शोक मनाने के बाद हमने दादी माँ को ज़मीन पर लिटा दिया और लाल चादर से ढक दिया। शाम होते ही धूप दादी के कमरे में फैल गई और ऐसा लग रहा था मानो चारों तरफ सुनहरी रोशनी बिखर गई। और तभी ढेर सारी चिड़ियाँ हमारे आंगन में आ बैठी जैसे वो रोज आती थी। लेकिन सबसे अजीब बात ये थी कि आज वो जरा सा भी नहीं चहचहाई। मेरी माँ ने उन्हें ब्रेड के क्रम्स दिए पर उन्होंने नहीं खाए और जब हम दादी माँ को ले गए तो वो भी चुपचाप वहाँ से उड़ गई। सो यहाँ पे हमारी कहानी ख़त्म होती है। I hope आपको एक्सप्लेनेशन अच्छी लगी हो। अगर आपके लिए वीडियो ज़रा सी भी हेल्पफुल हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसी ही प्यारी प्यारी क्लास 11 एनिमेशन वीडियोज़ के लिए।